हेलो फ्रेंड्स, क्या आपका रिसेंटली कोई ऑपरेशन हुआ है और ऑपरेशन के बाद आपको फल फ्रूट खाने की और जूस पीने की सलाह दी गई है? अब आपको ये कन्फ्यूज़न है कि आपको कितने फल खाने चाहिए, कौन सा फल खाना चाहिए और कितना जूस पीना चाहिए। तो मैं Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको यही बताने जा रही हूँ कि ऑपरेशन के बाद कौन-कौन से फल खाने चाहिए, कितना जूस पीना चाहिए और कौन-कौन से फल आपको ज़्यादा फ़ायदा करेंगे, कौन से फल आपको नुकसान कर सकते हैं। तो ये सारे कन्फ्यूज़न आज आपके इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जब भी हम ऑपरेशन करते हैं तो हम हर मरीज़ को समझाते हैं कि नॉर्मल रूटीन डाइट का पर ही रहिए, अपने डाइट को बहुत ज़्यादा ऑल्टर नहीं करिए। ऑपरेशन से पहले जो आप खाना खा रहे थे वही आपको बाद में खाना होता है, क्योंकि जनरली जो गायनिक के जो ऑपरेशंस होते हैं, जैसे कि बच्चेदानी का ऑपरेशन या गांठ का ऑपरेशन, इसमें किसी प्रकार से आंतों का कोई छेड़छाड़ नहीं होती है। हाँ, बहुत सीवियर केसेस होते हैं एंडोमेट्रियोसिस के जिसमें आंतों की सर्जरी की जाती है, तो उसके लिए प्रिकॉशंस अलग बताई जाती है। बट फिर भी एक जनरल जो आ, सावधानी होती है कि आप अपने खाने को बहुत ज़्यादा ना बदलें। अब जनरली लोग क्या करते हैं कि खाना तो कर देते हैं कम, दलिया और खिचड़ी को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं और उसके साथ ही फल फ्रूट का सेवन बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं, यानी कि फ्रूट्स का खाने लग जाएंगे, जूस काफ़ी मात्रा में पीने लग जाएंगे। तो फ्रूट और जूसेस एक साथ बढ़ा देने से पेट के अंदर आंतों में जूस इकट्ठा हो जाता है और उसके अंदर बैक्टीरिया डेवलप होने लग जाते हैं, जिससे किसी किसी मरीज़ को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में दस्त लग जाते हैं, उल्टियाँ होने लग जाती हैं। और ये तब ज़्यादा होता है कि जब आप पपीते का सेवन बढ़ा देते हैं, तो पपीते में पेपे नाम का एंजाइम होता है जो कि आंतों को अंदर से नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि ये डाइजेस्टिव एंजाइम है। अगर आप नॉर्मल खाना नहीं खा रहे हैं और सिर्फ पपीता खा रहे हैं और जूस पी रहे हैं तो डेफिनेटली आपके लिए नुकसानदेह साबित होगा। आपको उल्टियाँ हो सकती है, आपको पेट में दर्द हो सकता है, आपको दस्त लग सकते हैं, हो सकता है कि आपको खाने की इच्छा नहीं हो, तो ये सारे नुकसान हो सकते हैं। तो अगर आप ऑपरेशन के बाद आपको बहुत ज़्यादा पपीता खाने की सलाह दी गई है तो आप प्लीज़ अवॉइड करिए और अपना ध्यान रखिए। हमेशा डॉक्टर से पूछिए कि आपको एग्जैक्टली कौन से फल खाने हैं, कौन से नहीं खाने हैं। जनरली हम सब एक ही सलाह देते हैं हर मरीज़ को कि अगर आपको फल खाना है तो पूरा फल खाइए, जूसेस प्रेफर ना करें, क्योंकि जूसेस में जब जूस निकालते हैं तो फाइबर निकल जाता है, जिसकी वजह से उसका आधा जो न्यूट्रिशन पार्ट है वो निकल जाता है और फाइबर जब पेट के अंदर जाता है तो कॉन्स्टिपेशन की समस्या को दूर करता है। और केवल अगर जूस जा रहा है तो वो पेट के अंदर फ्लैटुलेंस करता है, यानी कि पेट को फुला देता है और उसमें कई प्रकार के एंजाइम्स और जो कीटाणु बनने लग जाते हैं, जिसकी वजह से कई बार दस्त हो जाते हैं। तो जूस की जगह आप पूरे फल को प्रेफर कीजिए और दिन भर में एक या दो फल खाने होते हैं, इससे ज़्यादा नहीं खाने होते हैं। कई लोग तो पूरे के पूरे फल फ्रूट पे स्विच हो जाते हैं, रोटी सब्जी बंद ही कर देते हैं, केवल दलिया खिचड़ी लेते हैं और फल फ्रूट खाते हैं। ये बिल्कुल गलत है, ऐसा ना करिए।
और पपीता खाने की सलाह नहीं दी जाती है। और यदि आपको पपीता खाना भी है तो आप बिल्कुल पका हुआ फ्रेश पपीता खाइए और वो भी एक कटोरी से ज़्यादा ना लीजिए, यानी कि थोड़ी मात्रा में आप खाइए। दिन भर में सिर्फ एक बार खाइए और ज़्यादा नहीं खाइए। और ताज़ा फल खाइए, कोल्ड स्टोरेज के फल नहीं खाइए और दिन भर में एक या दो फल से ज़्यादा नहीं खाइए। जूस आप अवॉइड कर सकते हैं तो पूरा अवॉइड कर दीजिए। और यदि आपको लगता है कि आप फल खा ही नहीं सकते, आपके दांतों का कोई प्रॉब्लम है या और कोई है, तो जूस लीजिए, लेकिन डॉक्टर से पूछ कर लीजिए। जनरली हम जूस के लिए मना कर देते हैं। इसकी जगह आप दही ले सकती हैं, छाछ ले सकती हैं और नॉर्मल रोटी और सब्ज़ी खा सकती हैं। और अगर आपको दलिया या खिचड़ी खाना है तो खिचड़ी के अंदर बहुत सारी सब्जियां डालकर आप खाइए। इसके अलावा दाल का पानी आप ले सकती हैं, टमाटर का सूप बना सकती हैं, वेजिटेबल स्टॉक्स बना सकती हैं। इस तरीके से वो आपको ज़्यादा हेल्दी रहेगा बजाय जूस पीने के। तो फल और फ्रूट के अति हर चीज़ की बुरी होती है, तो अति बिल्कुल ना करिए। लिमिटेड मात्रा में हर चीज़ अच्छी होती है। और पपीता खाने से पहले एक या दो बार सोचिए ज़रूर कि आप कैसा पपीता खा रहे हैं। कच्चा पपीता बिल्कुल ना खाइए, बिल्कुल पका हुआ पपीता खाइए और बिल्कुल लिमिटेड मात्रा में खाइए और हो सके तो बिल्कुल अवॉइड कर दीजिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।